नमस्कार, मैं Kiran choudhary एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। हम पढ़ रहे हैं राजस्थान की ज्योग्राफी और राजस्थान की ज्योग्राफी में वन्य जीव संरक्षण, इसी के अंतर्गत आज हम एक नया टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं, जैविक उद्यान। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं आखिर ये जैविक उद्यान होते क्या हैं। तो जैविक उद्यान का मतलब है जहां जीव जंतु प्लस वनस्पति, इन दोनों को संरक्षित किया जाता है एक साथ। पिछला जो हमारा टॉपिक था चिड़ियाघर, उसमें मैंने कहा था कि चिड़ियाघरों को है जो जैविक उद्यानों में शिफ्ट किया जा रहा है और ये जो जैविक उद्यान है इन्हीं चिड़ियाघरों का एक अपडेट है। यहाँ जीव जंतु प्लस वनस्पति दोनों को संरक्षित किया जाता है। तो आ, क्या अंतर है या क्या खास बात है इन जैविक उद्यानों की? देखिए, जैविक उद्यानों में जैसे चिड़ियाघर में क्या होता है कि जो जीव जंतु होते हैं वो एक पिंजरे में कैद होते हैं, उनके पास थोड़ा सा स्पेस होता है, चारों तरफ बाड़ाबंदी होती है और वो कहीं आ जा नहीं सकते, ना घूम फिर सकते हैं, इसलिए उनके स्वास्थ्य पर बुरा असर पड़ता है और वो जल्द ही जो है उनकी उम्र भी मतलब ख़त्म हो जाती है। तो इन्हीं कुछ कारणों से एक नया कॉन्सेप्ट लाया गया जैविक उद्यानों को, जहां पर इन जीव जंतुओं को प्राकृतिक आवास उपलब्ध हो सके। देखिए, यहाँ पर क्या होता है, सिर्फ वहाँ रहने वाले जीव जंतु नहीं होते बल्कि बाहर से भी जो है जीव जंतु ला करके छोड़े जाते हैं। तो प्राकृतिक आवास उपलब्ध करवाया जाता है, मतलब ये एक लंबा चौड़ा क्षेत्र होता है, ठीक है। इनका भी एक बाड़ा होता है लेकिन वो काफ़ी बड़ा होता है, जहाँ प्राकृतिक तरीके से उसको विकसित किया जाता है। पेड़ पौधे होते हैं, वनस्पति होती है, छोटे तालाब होते हैं। देखिए, ऐसे जैसे मान लीजिए कि ये एक जैविक उद्यान है, ठीक है, ये चारों तरफ से ये इसको बाड़ाबंदी किया गया है, ठीक है। इसके अंदर क्या होते हैं, जो भी जीव होते हैं उन जीवों के अलग अलग एरिया होते हैं, अलग अलग बाड़े होते हैं। जैसे ये अलग अलग बाड़े हैं इन जीवों के, ठीक है। अब हर बाड़े को उसके अंदर जो जीव रखा जाएगा, उस वो जो जीव जिस प्रकार के पर्यावरण में रहता है उसी प्रकार उसको विकसित किया जाता है, चाहे वो पक्षी हो, चाहे कोई पशु हो, चाहे जो भी जीव जंतु हो। जैसे एक शेर है, शेर के लिए थोड़ा मतलब जंगल में रहता है तो पेड़ पौधे होंगे, वो तालाब में भी रहता है तो एक तालाब का निर्माण भी किया जाएगा। शेर मांद में रहता है तो उसके लिए एक मांद भी बनाई जाएगी ताकि उसकी जब इच्छा हो वो मांद में जा, जा करके आराम कर सके। यानी पूरी तरीके से वो एक बाड़े में होता है लेकिन प्राकृतिक रूप से वो बाड़ा तैयार किया जाता है। जबकि जंतुआलय में क्या किया जाता था, इस तरीके का उसको प्राकृतिक आवास उपलब्ध नहीं था। तो जो जंतुआलय का ही ये एक अपडेट हम इसको कह सकते हैं। और देखिए पिछले वीडियो में जंतुआलय में मैंने वाले वीडियो में कहा था कि इन सभी जंतुआलयों को जैविक उद्यानों में शिफ्ट किया जा रहा है, वो इसीलिए क्योंकि इनको यहाँ प्राकृतिक आवास मिलता है, प्लस ये पर्यटन की दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि जो है इनको उनकी प्राकृतिक वातावरण में देखना पर्यटकों के लिए बहुत ही जो है रोचक और दिलचस्प होता है। अब देखते हैं हम राजस्थान में कितने जैविक उद्यान हैं और कौन-कौन से जैविक उद्यान हैं। तो देखिए राजस्थान में तीन जैविक उद्यान है और दो विकसित किए जा रहे हैं, तो कुल मिला के पांच जैविक उद्यानों की हम चर्चा करेंगे। देखिए पहला हमारा जैविक उद्यान है माचिया जैविक उद्यान, जिसे माचिया सफारी जैविक उद्यान भी कहते हैं। तो माचिया जैविक उद्यान कौन से जिले में है? माचिया जैविक उद्यान है जोधपुर जिले में, कायलाना झील के पास है और जनवरी 2016 में इसकी स्थापना की गई थी। माचिया जैविक उद्यान कौन से जिले में? जोधपुर जिले में, कायलाना झील के पास, और जनवरी 2016 में इसकी स्थापना की गई थी। दूसरे जैविक उद्यान की बात करते हैं हम, सज्जनगढ़ जैविक उद्यान। सज्जनगढ़ जैविक उद्यान कौन से जिले में है? उदयपुर जिले में है। ठीक है, ये राजस्थान सज्जनगढ़ के बारे में जो फैक्ट जहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन सा <coughs> जैविक उद्यान जो है सबसे पुराना है राजस्थान का, तो उदयपुर वाला सज्जनगढ़। इसकी स्थापना जो है 2015 में हुई थी। ठीक है, उसके बाद तीसरा जैविक उद्यान है जो सबसे इम्पोर्टेंट है, नाहरगढ़ जैविक उद्यान। नाहरगढ़ जैविक उद्यान कौन से जिले में है? नाहरगढ़ जैविक उद्यान जयपुर जिले में है, जिसकी स्थापना जून 2016 में की गई थी। ठीक है, तीन जैविक उद्यान, माचिया जैविक उद्यान, सज्जनगढ़ जैविक उद्यान और नाहरगढ़ जैविक उद्यान। देखिए नाहरगढ़ जैविक उद्यान है वो सबसे इम्पोर्टेंट है, एक दो फैक्ट ऐसे हैं जहां से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो देखिए पहला फैक्ट तो है कि नाहरगढ़ जैविक उद्यान में लॉयन सफारी विकसित की गई है। लॉयन सफारी का मतलब कि आप नाहरगढ़ जैविक उद्यान में जाकर के जो है जो लॉयन है उसको देख सकते हो। ठीक है, और इसकी दूसरी खास बात है कि ये उत्तरी भारत का पहला ऐसा जैविक उद्यान है जिसमें लॉयन सफारी विकसित की गई है। तो इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि <coughs> उत्तरी भारत का कौन सा जैविक उद्यान है जहां लॉयन सफारी विकसित की गई है, तो नाहरगढ़। दूसरा इसका इम्पोर्टेंट फैक्ट है कि इस नाहरगढ़ जैविक उद्यान में दिल्ली से दरियाई घोड़ा यहाँ लाया गया है पिछले कुछ समय या कुछ समय पहले। तो दरियाई घोड़ा जिसे हिप्पोपोटेमस कहते हैं वो इस नाहरगढ़ जैविक उद्यान में लाया गया है। तो ये थे हमारे तीन जैविक उद्यान, माचिया सफारी, सज्जनगढ़ और नाहरगढ़। दो और जैविक उद्यान है जिनका विकास किया जा रहा है या विकसित किए जा रहे हैं। अभेड़ा जैविक उद्यान कोटा जिले में है और मरुधरा जैविक उद्यान, मरुधरा के नाम से समझ में आ गया होगा कि अब हम राजस्थान के पश्चिम की तरफ चलेंगे। मरुधरा जैविक उद्यान बीकानेर जिले में है जिसका जिसको भी विकसित किया जा रहा है। तो ये थे राजस्थान के पांच जैविक उद्यान, माचिया जैविक उद्यान, सज्जनगढ़ जैविक उद्यान, नाहरगढ़ जैविक उद्यान, अभेड़ा जैविक उद्यान और मरुधरा जैविक उद्यान। ठीक है, तो आज का हमारा ये टॉपिक जैविक उद्यान कंप्लीट होता है। नेक्स्ट हम जैव संरक्षण का एक नया टॉपिक लेके आएंगे। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए, धन्यवाद।